मां शक्ति की उपासना का महापर्व चल रहा है। मां शक्ति देती है, मां सामर्थ्य देती है, मां नवचेतना देती है और मां धैर्य देने वाली होती है। प्रत्येक क्षेत्र में सफलता के लिए, जीवन की इस सर्वांगीण स्थितियों में सफलता के लिए धैर्य की आवश्यकता प्रत्येक क्षण होती है और आज के इन दिनों की सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता ही धैर्य है। हम धैर्य का बीज अंकुरित करके चलें। प्रत्येक परिवारजन या जो भी व्यक्ति विशेष हमसे जुड़ा हुआ है, दूरभाष के द्वारा उसको हम ये ज़रूर सूचना देते चले जाएं कि आज जिन स्तर के ऊपर हम धैर्य के साथ में चल रहे हैं, भावी पीढ़ी उसी के साथ में नवनिर्मित होती हुई दिखाई देगी। ये 9 दिन नवरात्रा का पर्व, प्रत्येक घर के भीतर ईश स्थान मौजूद है, वहीं बैठकर हम माँ की उपासना और आराधना करें और व्यक्ति विशेष खुद के भीतर एक चेतना को जागृत होता हुआ लगातार महसूस करे, यही समय का एक प्रमुख उद्देश्य मात्र है। तो यहाँ माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना का यह दिवस विशेष है। तप का आचरण और विद्यार्थी जीवन के भीतर तप के आचरण की आवश्यकता सबसे अधिक रहती है। या देवी सर्वभूतेषु ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्थिताम नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का आपको जाप एक माला के रूप में सुबह सुबह जरूर करना चाहिए अगर आप विद्यार्थी जीवन के साथ में जुड़े हुए हैं, जहां पर धैर्य की, जहां पर कॉन्शियस अप्रोच की, जहां पर एकाग्रता की आवश्यकता सबसे अधिक है, वहां मां ब्रह्मचारिणी की उपासना भी उसी आधार के ऊपर निरंतर तौर पर करते चले जाना चाहिए। 26 मार्च 2020 बृहस्पतिवार, चैत्र मास शुक्ल पक्ष चल रहा है, तो वहीं सूर्यदेव मीन राशि स्थान में विराजमान और चंद्रमा सुबह 7:15 के बाद से मेष राशि स्थान में विराजमान हो चुके होंगे। तो यहीं से हम गतिविधियों को देखने का, जानने का और समझने का प्रयास करते चले जाएंगे। शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। आत्मविश्वास की कमी नहीं है। जो भी हमारे घर परिवार के सदस्य हैं उनको बहुत अच्छे से ऊर्जावान रखें। किसी का भी धैर्य हम अगर बढ़ा सकते हैं या मनोबल बढ़ा सकते हैं, उसका प्रयास निरंतर तौर पर आपको करना चाहिए। मन में जो भी व्यथित करने वाली स्थितियां पिछले 2-2.5 दिनों से मौजूद थी, अब वो धीरे धीरे कम होती हुई दिखाई देगी। गृहस्थ जीवन का मोटिवेशन बहुत गहरे तरीके से आपके साथ जुड़ा हुआ है। संतान पक्ष के साथ में अच्छा समय बीतना, तो वहीं पर भावी जीवन की योजनाओं को पेपर अप्रोच के साथ में लेकर चलना, यानी कि लिखित रूप के साथ में लेकर चलना भी प्रमुखता के साथ में रहेगा। आप आज सुबह सुबह उठकर सबसे पहले जो अखंड ज्योत हम घर में स्थापित करते हैं उसका दर्शन मात्र निरंतर तौर के ऊपर करने का प्रयास हमको जरूर करना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों का विशेष तौर पर हम ध्यान रखकर चलें और वहीं मौसम जनित बीमारियां कहीं पर भी हमको परेशान नहीं करे, ये भी एक मेंशनेबल अप्रोच के साथ में रहेगा। कुटुंबी जनों का जो सहयोग परोक्ष तौर पर हमको मिलना चाहिए वो भी बहुत अच्छे लेवल के साथ में बना हुआ है। आपके लिए ये एक बेहतर स्थिति है।
तो वहीं अगर मैं वृषभ राशि की चर्चा करता हूं, जो अज्ञात भय बने हुए थे वहां धीरे धीरे अब नियंत्रण स्थापित होता हुआ दिखाई देगा और जो भी कर्ज संबंधी स्थितियां परेशान कर रही थी या जिसने एक मानसिक दबाव हमारे लिए कहीं ना कहीं घेर कर बनाकर रखा हुआ था, वहां से भी अब धीरे धीरे आपको एक रिलैक्स करती हुई पोजीशन निरंतर तौर के ऊपर दिखाई देगी। एक बात तो ये, वहीं पर जो शत्रुवत स्थितियां, कई बार व्यक्ति के भीतर का अज्ञात भय एक शत्रुवत स्थिति को निर्मित करता है, वहां से भी आप आजाद होते हुए दिखाई देंगे। निराशाओं को बिल्कुल भी अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए। मौन के महत्व को इस दिन अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी आपको करना चाहिए। ये एक महत्वपूर्ण स्थिति। तो वहीं पे जो भाग्य का संबल सहयोग मिलना चाहिए वहां पर भी एक त्वरित स्तर आपके लिए स्थापित होता हुआ दिखाई देगा। जो भी महानुभाव विद्यार्थी जीवन के अंदर जुड़े हुए हैं उनको आज के इस दिवस का महत्व समझना चाहिए। मां ब्रह्मचारिणी की उपासना और साथ ही साथ में अपने भीतर एकाग्रता को स्थापित करने का प्रयास करें। डिस्ट्रैक्शंस के साथ में कहीं भी हम खुद को जोड़ने वाले नहीं रहें। मिथुन राशि, सर्वप्रथम यहां आप देखिए कि शेयर मार्केट संबंधी गतिविधियों में किसी भी लंबे समय का निवेश अगर आपको करना है और उसकी योजना आपने बनाकर रखी हुई है, उस लिहाजा आप अपने कार्य को रूपांतरित कर सकते हैं। संतान पक्ष के साथ में अच्छा समय बीतता हुआ आपके लिए दिखाई देगा। तो वहीं पर एकाग्रता के साथ में सेल्फ कॉन्शियस अप्रोच के साथ में बढ़ते हुए आप कई क्षेत्रों के अंदर लंबे समय की प्लानिंग कर सकते हैं। भूमि संबंधित कोई भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है और पारिवारिक जनों के साथ में उसको डिस्कस करना बहुत ज्यादा आवश्यक है, उस लिहाजा भी आप चलने का प्रयास करते चले जाइएगा, ये आप ध्यान रखें। तो वहीं किसी भी रचनात्मक फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव है या फिर तकनीक संबंधी क्षेत्र के साथ में जहां वर्क फ्रॉम होम की पोजीशंस रहती है उसके साथ अगर आप चल रहे हैं तब भी इस दिन को आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण और अच्छे स्तर का कहा जा सकता है, कहीं भी कोई दोहराई नहीं है। मानसिक सुख की स्थितियां प्रस्फुटित होती हुई निरंतर तौर के ऊपर दिखाई देंगी। स्वास्थ्य संबंधी स्तर पर कोई भी लापरवाही आप नहीं बरतें। कर्क राशि, सर्वप्रथम आप देखिए कि जो दशम भाव के चंद्रमा की स्थितियां जुड़ी हुई है वो आपके लिए एक महत्वपूर्ण बात को यहां पर दर्शाने का कार्य कर रही है कि भावनात्मक तौर पर कोई भी निर्णय लेने से आप बचते चले जाइएगा। एक स्तरीय स्थिति तो ये, तो वहीं दूसरे लेवल पर आप ये भी देखें कि आजीविका के जो साधन आपने विकसित किए थे अभी उसके अंदर एक शिथिलता है, एक स्थिरता है, तो हम उसी के साथ में चलने का प्रयास करें। कहीं भी कोई चेंजेस के साथ में अभी हम चलने वाले नहीं रहें तो ही बेहतर रहेगा। और इसके साथ ही साथ में पिता के साथ कोई भी कामकाज कर रहे थे और एक सामंजस्य की कमी थी, ये सामंजस्य आपके लिए यहां से बढ़ता हुआ दिखाई देगा।
आपस के जो डिस्कशंस होते हैं उसको अधिक महत्व देकर चलिएगा और वहीं मस्कुलर पेन संबंधी समस्याएं हल्के फुल्के स्तर पर आपको परेशान करने वाली हो सकती हैं, जिसके ऊपर नियंत्रण की दरकार और एक तरह से जो हमारी रेगुलर एक्सरसाइजेज वगैरह होती है उसकी भी रिक्वायरमेंट रहेगी ही रहेगी। सिंह राशि के महानुभावों के लिए आध्यात्मिकता के स्तर को चेतन करने के हिसाब से और आध्यात्मिकता की प्रगतिशीलता को जीवन में लाने के हिसाब से ये दिन बहुत महत्व का कहा जा सकता है। इस दिवस विशेष के अंदर आप कोई भी पुस्तक को अगर पढ़ना शुरू करना चाहते हैं जो आपके लिए सेल्फ हेल्प की हो, स्पिरिचुअलिटी की ड्रिवन अप्रोच को जीवन के अंदर लेकर आए, या कोई भी सब्जेक्ट स्पेसिफिक की आप और ज्यादा अधिकार की स्थितियों को मन के भीतर स्थापित करना चाहते हैं, रीडिंग की ओर जा सकते हैं। ऑब्जर्वेशन और एनालिसिस बहुत गहरे तरीके से यहाँ आपके भीतर स्थापित है, जिसको भी कहीं ना कहीं यूटिलाइज आपको करना चाहिए। पराक्रम की स्थितियां बनी हुई है, आप एक अलग स्तर के साथ में ऊर्जावान है, तो जो भी व्यक्ति आपको आसपास निराश दिखाई दे, कोई भी पारिवारिक जन आपको हताश दिखाई दे, उसको उत्साहित करने का प्रयास निरंतर तौर के ऊपर संकल्पित स्तर के ऊपर आपको करते चले जाना चाहिए। ये तो एक बात। वहीं भाइयों का अपेक्षित सहयोग आपको जरूर करना चाहिए, ये भी एक महती आवश्यकता इस समय विशेष की रहेगी। कन्या राशि, सर्वप्रथम यहां जो धैर्य आपने स्थापित किया हुआ है वो दूसरों के लिए प्रेरणा की स्थितियों को निर्मित करने वाला होगा। वाणी के साथ में सामंजस्य स्थापित करने का कार्य आप निरंतर तौर पर करते चले जाइएगा। कुटुंबी जनों का अपेक्षित सहयोग, तो उसी के साथ में जो कामकाज हमारे जीवन में जुड़े होते हैं वहां पर भी एक बेटरमेंट की पोजीशन रहेगी। अगर आप वर्क फ्रॉम होम की पोजीशंस के साथ में जुड़ाव रखते हैं, कोई भी ऐसा व्यापार आपका चल रहा है जो घर की स्थितियों के साथ में ही आगे बढ़ता है, वहां पर भी बेटरमेंट की अपॉर्चुनिटी सामने आती हुई निरंतर तौर के ऊपर दिखाई देगी। सुबह सूर्योदय के समय मां की आराधना और उपासना भी आपको निरंतर तौर के ऊपर करते चले जाना चाहिए। सर्वप्रथम ज्योत के दर्शन करें और उसके बाद में ही अपने कार्य प्रयोजन की ओर जो है अपनी गतिशीलता को बढ़ाएं, तो ज्यादा अच्छा आपके लिए यहाँ रहने वाला है। रिसर्च एनालिसिस संबंधी कामकाज में भी यहाँ एक बेटरमेंट की अप्रोच आपके लिए दिखाई देगी। कोई भी खोज परक स्थितियां किसी क्षेत्र विशेष में रहती है वो एक नवचेतना को प्रस्फुटित करती हुई दिखाई दे रही है। तुला राशि के महानुभावों को किसी भी तरीके का नया इनिशिएटिव लेने से बचना चाहिए। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय लेने की ओर आप नहीं जाएं। अपनी भार्या का, बेटर हाफ का जो स्वास्थ्य का स्तर होता है उसका ख्याल रखने का भी प्रयास आप जरूर करें। व्यापारिक साझेदारियों के साथ में किसी भी तरीके की कोई नेगेटिविटी नहीं पनपे। ये जो समय अंतराल चल रहा है, जितनी स्थिरता के साथ में हम चलते हैं उतना ही खुद के लिए बेटर लेवल को डिसाइड करने वाले रहेंगे आगे। विश्वास और आत्मविश्वास की कहीं पर भी कमी नहीं है। जरूरत सिर्फ यही है कि हम यहां अपनी कार्य योजनाओं को बहुत अच्छे से आगे बढ़ाते चले जाएं। विदेश संबंधी स्तर के ऊपर आपका कोई भी टेक्नोलॉजी ड्रिवन बिजनेस चल रहा है तो वहां पर सफलता की स्थितियां बहुत बेहतर तरीके से समक्ष आती हुई दिखाई दे रही हैं। वृश्चिक राशि के महानुभावों को किसी भी तरीके का ऋण देने और लेने से बचना चाहिए। फाइनेंशियल बर्डन को बढ़ाने से जितना आप दूर रहते हैं उतना अच्छा है। अज्ञात भय की स्थितियों पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए चंद्रशेखर अष्टकम और मां की उपासना का जो ये शक्ति पर्व चल रहा है वहां पर भी अपनी आराधना उपासना को निरंतर बढ़ाइएगा। रोग नाश का जो मंत्र रहता है उसका भी जाप जरूर आप करते चले जाएं। वहीं जो आंतरिक और बाह्य शत्रु आपको परेशान कर रहे थे वहां से भी आज आपके लिए स्वतंत्रता मिलती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि जहां पर भी हम उहापोह में चल रहे थे या किसी व्यक्ति विशेष के साथ में एक प्रेशराइज करने वाली पोजीशन में थे, दोनों ही स्तर के ऊपर एक बहुत अच्छा लेवल आपके लिए दिखाई दे रहा है। इसमें कहीं भी कोई नेगेटिविटी की अप्रोच नहीं है, ये आप स्मृतियों में रखकर चलते चले जाइएगा। संतान पक्ष और गृहस्थ पक्ष का सपोर्ट बहुत बढ़िया लेवल के साथ में है और वही आपके लिए सेल्फ मोटिवेशन की पोजीशंस को भी क्रिएट करने वाला रहेगा। अगर मैं यहीं पर धनु राशि की चर्चा करता हूं तो शिक्षा में एकाग्रता और शिक्षा में नएपन के साथ में चलने की कोशिश करना, ये दोनों ही एक बहुत मेजर रिक्वायरमेंट है। किसी भी ऑनलाइन कोर्स के साथ में आप चल रहे हैं तो वहां पर भी आपको अच्छी ब्रेक थ्रू मिल सकती है और साथ ही साथ में शेयर मार्केट संबंधी स्तर पर कोई भी नया निवेश अगर आप करके आगे बढ़ना चाहते हैं उस लिहाजा भी इस समय को बेहद सार्थक और बेहद अच्छा आपके लिए कहा जा सकता है। कहीं भी कोई ऐसी दिक्कत और परेशानी नहीं दिखाई देती है, ये आप स्मृतियों में रखिएगा। तो वहीं दूसरे लेवल के ऊपर जो एकादश भाव पर चंद्रमा का दृष्टि निक्षेपण है, हमारे लिए परोक्ष तौर के ऊपर जो भी कामकाज चलते हैं, तकनीक के साथ में कोई कामकाज चलता है या कोई भी ऐसा कार्य विशेष क्षेत्र जो घर परिवार के साथ में जोड़कर चलने वाला होता है, वहां पर भी आपके लिए एक बेटर अप्रोच दिखाई देगी। संतान पक्ष के साथ में अच्छा समय बीतता हुआ दिखाई देगा। तो वहीं पे गृहस्थ जीवन के साथ में जो भी अनसुलझी स्थितियां थी, परेशान कर रही थी, उसको भी आप एक तरह से बैठकर सुलझाने वाले हो सकते हैं। मकर राशि, यहां आप सर्वप्रथम किसी भी स्तर पर शिक्षा संबंधी गतिविधियों के साथ में फिर से आगे बढ़ना चाहते हैं। लंबे समय से नौकरी पेशा जीवन में थे, पढ़ने का समय नहीं मिल पा रहा था, अपना टाइम कैसे यूटिलाइज करें ये एक स्थिति बार बार परेशान कर रही थी, तो वहां पर आप फिर से एक नई शुरुआत करने वाले हो सकते हैं। गृहस्थ जीवन के साथ में कहीं पर भी नाराजगी वाली स्थितियां सामने नहीं आए, ये ध्यान रखें। फ्रस्ट्रेशन जो मन के भीतर है उसको दूर हटाने के लिए जो भी हमारा हुनर है या जो वर्षों से हम कामकाज नहीं कर पाए हैं, जहां हमारा इंटरेस्ट रहा है और घर के साथ में जोड़कर वो किया जा सकता है, तो उस ओर भी बढ़ने का प्रयास निरंतर हम करते चले जाएं, ये हम जरूर याद रखें। तो वहीं पर किसी भी सामाजिक सरोकार में हमारी आवश्यकता हो, कहीं पर भी हमारे योगदान की आवश्यकता हो, उस ओर भी आपको जरूर प्रयास करने चाहिए।
वहीं अगर मैं चर्चा करूं कुंभ राशि की, पराक्रम की स्थितियां बहुत बेहतर तरीके से बनी हुई है। मेडिको फील्ड के साथ में अगर आप जुड़ाव रखते हैं, शासन प्रशासन के साथ में जुड़ाव रखते हैं, ये दिन भागदौड़ के साथ ही सुखद परिणाम, यश मान की प्राप्ति को लेकर आने वाला रहेगा। भाग्य प्रदायक स्थितियां बनी हुई है, तो वहीं पर निराशाओं के माहौल से बाहर निकलकर और निकालकर आप स्वयं को भी और दूसरे लोगों को भी मोटिवेट करने वाले रहेंगे ये स्थिति। तो वहीं मित्रों का अपेक्षित सहयोग मिलता हुआ आज आपके लिए दिखाई दे रहा है। कोई भी जटिल समस्या जीवन के साथ में जुड़ी हुई थी, उसके समाधान की उम्मीद भी आज की जा सकती है। मीन राशि, जो भी स्तरीय विशेष कामकाज आकस्मिक धन लाभ के साथ जुड़ा होता है, वहां एक बेहतर स्थिति आपके लिए बनी रहेगी। प्रथम दृष्टिगोचर स्तरीय जो भी अज्ञात भय के साथ में हमारे लिए पोजीशन चल रही थी, जो मानसिक स्तर पर हमको परेशान करने वाली थी, वहां से भी आप स्वतंत्र होकर चलने का कार्य निरंतर तौर के ऊपर करते चले जाएंगे। कोई भी ऐसा नकारात्मक स्तर वहां आपके लिए नहीं है, तो ये ध्यान रखिएगा कि वाणी पर संयम बरतें। कुटुंबीजनों के साथ में किसी भी तरीके का वैर विरोध है तो उसको बहुत अच्छे से धीमेपन के साथ में सुलझाने का कार्य हमको जरूर करना चाहिए। संतान पक्ष, गृहस्थ जीवन, माता पिता के साथ में घर परिवार में अच्छा सुखद समय बीतेगा और कई ऐसी स्थितियों पर चर्चा हो सकती है जहां समाधान की आवश्यकता, जहां समाधान की आवश्यकताएं लंबे समय से थी किंतु हम वहां चल नहीं पा रहे थे, ये आप याद रखिएगा। तो ये था 26 मार्च 2020 का dainik rashifal. ऐसी ही चर्चाओं के साथ हम निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और हृदय से आभार।